तो देखिए दोस्तों, आप में से बहुत से लोगों का कमेंट्स था कि आप हमें ये बताइए कि झारखंड हाई कोर्ट में जो typist और stenographer vacancy आई है उसमें कितने टोटल फॉर्म्स आए हैं, ठीक है। तो आज लास्ट डेट है और लास्ट डेट पे शाम के साढ़े छः बजे के टाइम मैं आपको रजिस्ट्रेशन करके दिखा रहा हूँ। जब मैं शुरू में रजिस्ट्रेशन किया था मेरा रजिस्ट्रेशन नंबर था बारह, ठीक है, फर्स्ट डे पे जब मैं form fill up करके दिखा रहा था। और आज जब लास्ट डेट है तो उस टाइम पे मेरा रजिस्ट्रेशन नंबर है सत्ताईस हज़ार छः सौ चौंसठ, ठीक है। और आज रात तक का टाइम है और इसमें आपका जो है अभी तो मैं आपका ये इसमें दिखा रहा हूँ typist वाला में, ठीक है, सत्ताईस हज़ार छः सौ चौंसठ। हो सकता है आज रात तक ये डाटा तीस हज़ार तक पहुँच जाए, ठीक है। तो तीस हज़ार हम लोग अनुमान लेके चलते हैं इसमें। और stenographer में एटलीस्ट पाँच हज़ार के आसपास आदमी तो form भरेगा ही भरेगा। तो आपका अनुमान कितना निकाला, देखिए सत्ताईस हज़ार तो पक्का है कि इतना आदमी भर चुका, लेकिन पैंतीस हज़ार आदमी ने यहाँ पे टोटल फॉर्म्स भरे होंगे, ठीक है। ये पैंतीस हज़ार भरा है। अब फ़ी पेमेंट कितने लोगों ने किया होगा, तो देखिए कितना भी कीजिए फिर भी आपका कितना भी डाटा काटिए तो आपका आ जाएगा फ़ी पेमेंट यहाँ पे मान लीजिए ना दस हज़ार आदमी नहीं भरता है तो फिर भी आपका पच्चीस हज़ार आदमी जो है, दस हज़ार हमने मान लिया कि दस हज़ार आदमी ने फ़ी पेमेंट्स नहीं किया, फिर भी पच्चीस हज़ार आदमी यहाँ पे फॉर्म अप्लाई किया है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे हम लोगों ने निकाल दिया है आपका कैलकुलेशन, जो कि एक तरह से आ, मैं ये कहूँगा उतना फेयर कैलकुलेशन नहीं हो सकता है, ठीक है, क्योंकि एग्जैक्ट डाटा हमें ये नहीं मालूम है कि कितने लोगों ने फ़ी पेमेंट किया है और कितने लोगों ने फ़ी पेमेंट नहीं किया है, ठीक है। फिर भी एक मोटा मोटा अनुमान लगा सकते हैं कि पच्चीस हज़ार लोगों ने फ़ी पेमेंट सहित फॉर्म को फिलअप किया, तो हमारा छः सौ अड़तालीस पोस्ट है टोटल, ठीक है। और इसमें हम डिवाइड करते हैं तो अड़तीस लोगों पे हमारा कंपटीशन आता है, ठीक है। अगर हम यहाँ पे इसको अड़तालीस के जगह पे अगर पे हम ले लेते हैं, मान के चलते हैं कितना, पैंतीस हज़ार मान लेते हैं, ठीक है, और तब भी आपको संतुष्टि करवाई देते हैं छः सौ अड़तालीस, तो इस पे हमारा आता है पचास, फिर भी मैक्सिमम भी करें फिर भी पचास कैंडिडेट से हमारा फाइट है एक सीट के लिए, ठीक है। तो यहाँ पे आपका कंपटीशन कम हो जाता है। जबकि हम झारखंड हाईकोर्ट के असिस्टेंट की बात करें जिसमें लगभग form आपका सैंतालीस हज़ार आदमी ने अप्लाई किया था, ठीक है, सैंतालीस हज़ार आदमियों ने अप्लाई किया था और इसमें टोटल सीट्स कितने थी, पचपन। तो यहाँ पे हमारा जो कंपटीशन है भाग के हो जाता है आठ सौ चौवन, ठीक है। मतलब कि कितना भी करिए फिर भी आपका झारखंड असिस्टेंट की अगर बात करें तो वहाँ पे आपका एक सीट के लिए आठ सौ कैंडिडेट खड़ा है, ठीक है। और typist की अगर बात करें तो एक कैंडिडेट के लिए पैंतीस आदमी खड़ा है, ठीक है, पैंतीस से तीस आदमी खड़ा है। तो टफ है भाई, ये हाई कोर्ट का जो असिस्टेंट की नौकरी है बहुत ज़्यादा टफ होगा, ठीक है। चलिए ये था। और आप में से बहुत से लोग पूछते हैं कि क्या इसमें सेटिंग भी होता है। देखिए भाई डायरेक्टली फेस टू फेस वीडियो के थ्रू तो मैं नहीं बोल सकता कि क्या होता है नहीं होता है, बाकी आप लोग एक अनुमान लगा सकते हैं, ठीक है। Thank you.